किसी ने बड़े कमाल की बात कही है कि माना कि इस जालिम दुनिया में सक्सेस होना मुश्किल है, माना कि इस जालिम दुनिया में सक्सेस होना मुश्किल है, लेकिन अगर इस दिल और जान से ठान लेना तो इस जालिम दुनिया की औकात नहीं ना कि आपको सक्सेस होने से रोक दे। नमस्कार, मैं सी चंद्रा। चलिए कुछ नया सुनते हैं। आज एक ऐसे शख्स के बारे में बात करने वाले हैं जिनका नाम ना ही आज केवल यूपी और बिहार में मशहूर है, बल्कि उनका नाम का डंका पूरे दुनिया में बसता है। आज हम एक ऐसे शख्स के बारे में बात करने वाले हैं जिनका घर एक घास फूस का कुटिया था। बारिश होने और पानी टपकने के कारण उनकी मां उनको दूसरे के घर में जाकर जन्म दिया। जी हाँ, आज हम बात करने वाले हैं भोजपुरी इंडस्ट्री के बादशाह और सुपरस्टार KhesariLalYadav के बारे में। KhesariLalYadav के बारे में थोड़ी सी बातें पहले आपको बता दें कि KhesariLalYadav आए दिन और बीते दिन गरीबों की मदद करते ही, आप अगर जानेंगे ना तो आपके आंखों से आंसू आ जाएगा। KhesariLalYadav का, जैसे कि मैंने आपको पीछे भी बताया कि KhesariLalYadav का जन्म कैसे हुआ था। दोस्तों, KhesariLalYadav का जन्म बल्कि उनके घर में नहीं, उनके पड़ोस के घर में हुआ था, इसलिए कि उनका घर जो है एक कुटिया था और बारिश का पानी, जब बारिश हो रहा था तो उनके कुटिया से पानी टपक रहा था और जब पानी टपक रहा था तो उस समय वो उनकी माँ जो है उनमें उस कुटिया में उनको पैदा नहीं कर सकती थी, इसलिए पड़ोस के घर में जाना पड़ा था KhesariLalYadav को जन्म देने के लिए। लेकिन वही आज भोजपुरी इंडस्ट्री के बादशाह हैं, सुपरस्टार हैं। आप लोगों को बता दें कि KhesariLalYadav का बचपना जैसे तैसे कट गया। वो अक्सर जो है बताते रहते हैं कि भैंस चराते हैं। जी सही बात बताते हैं वो कि बचपन में वो जो है भैंस चराते थे और मुरैठा बांध करके और भोजपुरी गाना गाने में मगन रहते थे। जैसे तैसे उनका बचपना गुजरा। उनके पापा जो है भूजा होता है, चाटपटी होता है, वो भूजा बेचते थे। अक्सर वो Khesari Lal भी आप लोगों को बताते रहते हैं। जैसे तैसे उनका बचपन गुजरा, जवानी आई, माँ बाप ने उनका शादी कर दिया। शादी करने के बाद तो आपको पता ही है क्या होता है, बाल बाल बच्चे का तो ख्याल रखना ही पड़ता है। तब KhesariLalYadav जो है दिल्ली के ओखला में गए और वहां पे जाने के बाद लिट्टी और चोखा बेचने से अपनी शुरुआत की। वहां पे लिट्टी और चोखा बेचते थे और जैसे तैसे करके उन्होंने पैसे कलेक्ट किया, पैसे इकट्ठा किया और भोजपुरी के कुछ गाने गाकर, यानी फर्स्ट एल्बम उनका आया भोजपुरी में, जो वो पैसा लिट्टी चोखा का ही था। वो लिट्टी चोखा के पैसों से ही वो अपने भोजपुरी के फर्स्ट कैसेट को लॉन्च किए। भोजपुरी का फर्स्ट कैसेट जब उन्होंने लॉन्च किया तो वो कैसेट जो है फ्लॉप कर गया, जैसे कि वो भी आपको बताते हैं। भोजपुरी का पहला कैसेट उनका फ्लॉप कर गया, फिर वो एकदम से डीमोटिवेट हो गए, लेकिन हार नहीं मानी, लिट्टी चोखा बेचना जारी रखा और फिर उन्होंने दूसरा कैसेट जो है लॉन्च किया और यही कैसेट उनका किस्मत का दरवाज़ा खोल दिया। दोस्तों, आप लोगों को बता दें कि ये कैसेट जो है उसमें से दो गाना वायरल हुआ और KhesariLalYadav को ऑफर पे ऑफर कंपनियों की तरफ से डिमांड पे डिमांड उनके लिए आना लगा और आज KhesariLalYadav भोजपुरी के बादशाह सुपर स्टार हैं जिनका गाना केवल इंडिया में नहीं पूरे देश में बजता है। क्या ठीक है? तो दोस्तों ये था Khesari Lal Yadav के बारे में ये एक छोटी सी कहानी। आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए।